मिलके भारत की किस्मत जागे। स्वर्ग बनाना है इसको दुनिया को है दिखाना। स्वर्ग बनाना है इसको दुनिया को है दिखाना।
भोजपुरी अभिनेता गायक धर्मेंद्र खरवार का गाया कोरोना वैक्सीन पर देशभक्ति गीत पूरे भारत में गूंजेगा और लोगों को खूब पसंद भी आएगा। गीत की रिकॉर्डिंग पर हमने यह गीत सुना है। उपरोक्त बातें मुंबई के पूर्व उपमहापौर और भाजपा के वरिष्ठ नेता बाबूभाई भवानजी ने मीडिया से बातचीत में कहा। उन्होंने यह भी कहा कि वरिष्ठ पत्रकार और गीतकार कपिलदेव खरवार ने कोरोना और वैक्सीन को लेकर अब तक का पहला और सबसे शानदार देशभक्ति गीत रच दिया है। ऊपर से दूसरा जागरण गायक स्वर्गीय नरेंद्र चंचल की हूबहू आवाज धर्मेंद्र खरवार ने इस गीत को अपनी जादुई आवाज देकर अमर कर दिया है। तभी तो इस गीत को बार बार सुनने को जी चाहता है। धर्मेंद्र खरवार द्वारा गाया गाना -हमने वैक्सीन बना लिया है, दुनिया को दिखा दिया है, अपने भारत की ताकत का अंदाजा, भारत माँ की जय जयकार, लोगों को काफी पसंद आएगा। रिकॉर्डिंग के आरंभ में बाबूभाई भवानजी ने शुभ नारियल तोड़कर भगवान की तस्वीर पर पुष्प अर्पित कर धर्मेंद्र खरवार को तिरंगा मफलर देकर उनको अपना आशीर्वाद दिया। इस मौके पर फिल्म निर्देशक लेखक श्री गोपाल, गीतकार जावेद अहमद, सुभाष पति खरवार, मास्टर गीत खरवार उपस्थित थे। मेकअप मैन डैनी ने धर्मेंद्र का रूप संवारा और कैमरामैन इकबाल ने अपने कैमरे में उनकी सुंदर तस्वीर कैद कर ली। कपिल गीत कुशीनगर प्रस्तुत निर्माता निर्देशक और संगीतकार कपिलदेव खरवार के लिखे इस गीत को ओशिवरा अंधेरी पश्चिम मुंबई में प्रवीण सरकार ने बहुत ही खूबसूरत ढंग से रिकॉर्ड किया है।
कोरोना जब देश में ऐसी बीमारी आई तो हाहाकार मच गया और ये लगा कि ये लाइलाज बीमारी है। आज मुंबई में इतने हज़ार लोग मर गए, कल वहाँ मर गए, कल वहाँ मर गए और लोग परेशान हो गए सरकार को लेकर के कि ये कब तक दवा आएगी, कब तक दवा आएगी। और मुझे विश्वास था कि एक न एक दिन दवा आएगी, क्योंकि भारत की शक्ति का अंदाज़ा मुझे है कि भारत कितना ताकतवर। उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिली तब का भी मैं जानता हूँ, तब से और आज तक का 2021 तक का जो भारत ने जो प्रगति की है, इस बात को लेकर मैं मुझे पूरा विश्वास था कि आज नहीं तो कल वैक्सीन दवा आ जाएगी और दवा आ गई। फिर मैंने एक कल्पना किया कि हमने वैक्सीन बना लिया है, दुनिया को दिखा दिया है, अपनी भारत का, अपने भारत का ताकत का अंदाज़ा, ये मेरी कल्पना थी। और रिलीज कर, रिकॉर्डिंग का रिलीज करने का मतलब तब था कि इसके 100 करोड़ जब वैक्सीनेशन हो जाए तो इस गाने को मैं आवाम के लिए ले आऊँगा। इसमें वैक्सीन का, डॉक्टरों का संघर्ष हमने बताया है, और देश की आज़ादी को भी इसमें संकल्पना में मैंने लिया है कि आज़ाद देश को आज़ाद कराने के लिए किन किन शहीदों ने, किन किन महापुरुषों ने त्याग और बलिदान से देश को आज़ाद किया, उनको भी समाहित करते हुए मैंने इस गीत को रचा, रचा हुआ है। ये हम संदेश देना चाहते हैं कि इन लोगों की बदौलत भारत को ताकत मिली है। ए पी जे कलाम वैज्ञानिक थे, उन्होंने देश को बहुत दिया। महात्मा गांधी का तस्वीर है, उन्होंने देश को आज़ाद कर, आज़ाद कराने में अग्रणी उनकी भूमिका रही है। शहीद भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ऐसे लोगों को हमने समाहित करके किया कि हमारे देश के ये आ, क्या बोलते हैं महापुरुष हैं और ये, ये इन सबको मिला करके हमारा देश भारत बना हुआ है। और फिर मैंने एक, एक लाइन अंत में ये किया है कि इसको स्वर्ग बनाना है, हमें दुनिया को दिखाना है। तो स्वर्ग बनाने में सब मिल मिल करके प्रार्थना करें, उसमें मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा। और सबसे बड़ी चीज़ है आज इस कार्यक्रम को जो उद्घाटन कर रहे हैं गाने का, मुंबई के पूर्व उपमहापौर और भारतीय जनता पार्टी के मुंबई के एक वरिष्ठ नेता आज बाबूभाई भवानजी हमको आशीर्वाद देने के लिए, गीतकार को और गायक को भी आशीर्वाद देने के लिए उपस्थित है। मैं इनको बता देना चाहता हूँ एक बड़ी बात कि आज तक का जितने भी लोगों ने किया वो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बस चार तक सीमित रह गए। मैं दो कदम और आगे बढ़ कर के मैं आ, जाने के लिए कोशिश किया हूँ, जिसमें मैंने जैन लोगों का पावापुरी का हमने मंदिर इसमें दिखाया है। महावीर भगवान के संदेश, जो महावीर भगवान ने आज का जैन समाज और आज का आधुनिक विज्ञान पर चर्चा चल रही है कि जैन समाज कितना ताकतवर समाज है और उनके ऋषि लोग कितने ताकतवर हैं, और महात्मा बुद्ध जिन्होंने देश को शांति और प्रेम का संदेश दिया, हमने उस महात्मा बुद्ध को भी समाहित किया है। हम दो कदम आगे जाकर के हमने देश की एकता के लिए उनको भी इसमें समाहित किया है।
एक तरह से देखा जाए तो यह गाना राष्ट्रीय देशभक्ति गाना है, जहाँ फिल्मी गाने अनन्य तरीके से सब चल रहे हैं, गा बजा रहे हैं लोग, उससे हट के है ये कि समाज को संदेश जाता है देश की जनता के लिए कि जो कोरोना से लोग इतने व्यथित थे, ऐसे में वैक्सीन का आविष्कार हो गया, अपने यहाँ ईजाद हो गया और सारे लोग टीका लगा रहे हैं, देश के जनता इसके फ़ायदा उठा रही है। तो मुझे अच्छा लगा यह गाना गाकर अपने देश के नेताओं को, अपने देश के सरकार को, देश की जनता को मैं ढेर सारी बधाई देता हूँ। मैं अपने इस गाने के माध्यम से और जागरूक भी करना चाहता हूँ कि मैंने यह गाना गा दिया है सौ करोड़ वैक्सीनेशन पर, लेकिन जो नहीं टीका लगाए हैं वो लोग टीका लगवाए जाके सरकार के संस्थान।
सबसे पहले तो मैं बधाई देता हूँ आशीर्वाद देता हूँ। गाने लिखने वाले, एडिंग करने वाले, एडिट करने वाले और ख़ास करके धर्मेंद्र भाई को, जिन्होंने अपनी आत्मा की आवाज़ को आप तक पहुंचाने की कोशिश की। देश पिछले सात आठ साल में एक नया रूप ले रहा है, जहां हमेशा भारत देश जो दूसरे देशों पे आधार पे रहता था, उनके बताए हुए रास्ते पे चलता था, उनके आश्रय पे चलता था, लेकिन पहली बार मोदी सरकार द्वारा ये साबित कर दिया हम भी किसी से कम नहीं। और उन्होंने वैज्ञानिक द्वारा बहुत ही ताकत प्रदर्शित करते हुए हमारे वैज्ञानिकों का हौसला बढ़ाते हुए, डॉक्टरों का हौसला बढ़ाते हुए, जो एक कार्य में काम कर रहे तमाम लोगों का हौसला बढ़ाते हुए उन्होंने एक ऐतिहासिक कार्य किया है, जिसमें भारत देश का नाम पूरे विश्व में नंबर एक पे लाया है। और इसके लिए सबसे बधाई के पात्र है तो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी। बहुत सारे लोग जो है कुछ कुछ बोलते थे, लेकिन इन्होंने देश को सर्वप्रथम रखा। जरूरत पड़ने पे उन्होंने देश के लिए बहुत जब जब जरूरत पड़ी तब तब लोगों द्वारा उत्साहित करने के लिए, हमारे सैनिकों को उत्साहित करने के लिए, हमारे पुलिसों को उत्साहित करने के लिए, डॉक्टरों को उत्साहित करने के लिए और सफाई कामगारों को भी उत्साहित करने के लिए उन्होंने थाली पिटवाई, मोमबत्तियां जलवाई। ये सब लोगों को लगता है सब नाटक ड्रामा कर रहा है, ड्रामा नहीं, ये उनका प्रोत्साहित करने के लिए कर रहा था। आज पूरा विश्व मान रहा है कि नहीं, उन्होंने जो किया वो बहुत ही करने लायक था, वो किया है। तो मैं उनको जितना भी अभिनंदन दूं उतना कम है। और वाकई में हमारे प्रधानमंत्री जो है पूरे विश्व का एक नेता बन चुके हैं। हमारे यहाँ से जब हमको पहली बार मालूम पड़ा कि हमारे यहाँ जो वैक्सीन, वैक्सीन जो है, वैक्सीन बन चुकी है और वो बनते बनते एक सौ करोड़ लोगों को, एक सौ करोड़ लोगों को जब वैक्सीन का टीका लगाया गया तो पूरे भारत में एक उत्साह का वातावरण प्रकट हुआ। ये सब जो है देन है नरेंद्र भाई मोदी जी की। उनका जो उत्साह है, उस उत्साह को और चार चार लगाने के लिए हम सभी का कर्तव्य बनता है कि उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर उनके साथ में स, स, उनको साथ दे, जहाँ की उनकी जो कल्पना है भारत को पूरे विश्व के अंदर नंबर वन बनाने की। और मुझे पूरा विश्वास है कि मर्द आदमी, छप्पन छाती वाला आदमी एक दिन जरूर भारत को श्रेष्ठ बनाएगा। इस पूरा का पूरा वर्ल्ड के अंदर, पूरी की दुनिया के अंदर भारत का नाम रोशन करेगा। ऐसा हमारा सबका तकदीर है, हम सबका कर्तव्य बनता है। ऐसी घड़ी के अंदर हम सभी को उनके साथ में खड़ा रहना चाहिए। आज भी बहुत सारा भय हमारे देश के ऊपर है, लेकिन वो बहुत जागरूक है, बहुत ही जागरूक है। उनको लगता है कि नहीं, ये काम करने से आ, कोई छोटा हो जाएगा, मैं बड़ा बन जाऊंगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो तमाम लोग, उनका एक ही लक्ष्य है कि सबसे बड़ा अगर जो कोई है तो मेरा देश है, मेरे देश से ऊपर कुछ भी नहीं है। मैं भी एक साधारण हूँ, एक सेवक की तरह वो काम कर रहा है। अब तक इतना प्रधानमंत्री हो गए, कभी किसी ने बोला मैं सेवक हूँ? ये प्रथम जो प्रधानमंत्री है वो अपने आप को प्रधानमंत्री नहीं समझता, एक सेवक समझता है। तो मैं यही कहूँगा कि आज हमारे नरेंद्र मोदी जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मोदी जी की सेहत अच्छी रहे, भगवान से हम लोग सब मिलके यही दुआ करते और उनको शक्ति प्रदान करे और पूरा देश, पूरा विश्व जो है नरेंद्र मोदी जी के साथ है। यही शब्दों के साथ फिर एक बार आपने जो गाना बनाया है बहुत ही सुंदर है, मैंने सुना, बहुत ही सुंदर। आज के युग का सबसे अच्छा गाना अगर जो किसी का होगा तो हमारे धर्मेंद्र जी ने जो गाना जो है जिस तरह से एक दिल से जो रचा है और दिल से अपनी जुबान से लिया है, उसको मैं अभिनंदन देता हूं। और ये गाने सुनने के बाद लोग जो बाकी बचे हुए लोग हैं वो भी वैक्सीन कराए, जो प्रधानमंत्री हमेशा बोलते रहे वैक्सीन वैक्सीन वैक्सीनेशन ज़्यादा से ज़्यादा कराए, इसमें कोई भी बचे नहीं। और हम सब लोगों का फ़र्ज है। और इतने दिन तक जो जो लोगों को ये कोरोना के वजह से जो तकलीफ हुई है, इसके लिए मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ उनको बल दे, शक्ति दे और उनकी जो
ये गाना मैं सिर्फ गाना नहीं कहूँगा, ये एक क्रांति है, एक उद्घोष है, एक शंखनाद है, क्योंकि ये गाने से जो मोदी जी का संकल्प है, जो मोदी जी का सपना है, जो मोदी जी की कल्पना है, उसका ये द्योतक है, उसका ये आईना है। लोगों को इस गाने के थ्रू मोदी जी का जो सपने हैं, विचार हैं, वो सामने आ रहे हैं कि हमारे देश की ताकत क्या है, हमारे देश की शक्ति क्या है। अगर हम सामूहिक रूप से सब मिल कर के काम करें तो बहुत कुछ कर सकते हैं। तो मैं सिर्फ एक शेर कहूँगा, जो मोदी जी की इस कल्पना को साकार करता है, उर्दू में है, वो एकदम साकार करेगा कि जो नहीं खूगरे मेहनत वो भला क्या जाने, कितने दिन लगते हैं दाने को सजर होने तक। इसका मतलब है जो परिश्रम, जिसका स्वभाव में परिश्रम नहीं है, उसको क्या पता कि एक दाना, एक बीज जो है वो कितने दिन के बाद एक दरख्त बनता है, एक वृक्ष बनता है। तो जो नहीं खोगरे मेहनत वो भला क्या जाने, कितने दिन लगते हैं दाने को सजर होने तक। तो यूं तो कुफले दरे जिंदा न खुलेगा हरगिज़, यूं तो कुफले दरे जिंदा न खुलेगा हरगिज़, सर को टकराएंगे दरवाजे से दर होने तक। ये हमारे मोदी जी की कल्पना है कि कोई भी काम अगर लाख अंधेरा हो, कोठरी में प्रकाश नहीं आ रहा, एक किरण नहीं आ रही है, लेकिन हम दीवार से सर तब तक टकराएंगे जब तक वहाँ दरार नहीं पड़े और रोशनी की किरण नहीं आए। ये उनकी कल्पना है और ये गाना जो है उनकी कल्पना का मूर्त रूप देता है।
मैं बधाई देता हूँ गीतकार श्री कपिल देव जी का और रिकॉर्डिंग करने वाले परवेज सरकार का और डायरेक्टर साहब हमारा गोपाल जी का,
प्रवीण सरकार, गोपाल जी।
जिन्होंने बहुत ही मेहनत करके ये गा ये गीत है, इस गीत को सजा संवारा और प्रस्तुत किया, इसलिए मैं उनका बहुत ही हृदय से अभिनंदन देता हूँ। और ख़ास करके इस गीत को अपने आत्मा की आवाज़ से बोलने वाले धर्मेंद्र जी, जो आज पूरे विश्व के अंदर अपने गीतों द्वारा बहुत ही परिश्रम करके ये गाना लोगों को समक्ष लेके आए हैं, इसलिए मैं इनको भी बधाई देता हूँ और शुभ शुभकामनाएं कहता हूँ।
Sandhya Srivastava, GlobalChakraNews, Mumbai.